Hello friends, welcome to tiny garden तो दोस्तो बहुत दिनों से मैं sweet potato wine nursery में ढून रही थी लेकिन वो बोलते कि अभी आएंगे, अभी खत्म हो गया है तो एक बार मुझे वो मिला भी लेकिन वो कुछ healthy नहीं था तब मैंने सोचा कि मैं इसे घर पर ही ग्रो करूँगी hanging basket में लटकता हुआ भी ये बहुत ज्यादा खुबसूरत लगता है तो दोस्तो आप भी इसे घर पर ही बड़ी आसानी से उगा सकते हैं तो इसके लिए मैंने लिए हैं ये शकरकंद सबजी वाले से ले लिए थे तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि क्या उपर रखना है कौन सा हिस्सा कौन सा हिस्सा नीचे रखना है लेकिन हो सके तो मोटा हिस्सा नीचे रखना है और जो पतला वाला हिस्सा होता है जैसे कि ये है इसको हम उपर रखेंगे शकरकन भी कई तरह के आते हैं जैसे जो थोड़े से डाक कलर के होते हैं थोड़ा परपलिश से कलर के होते हैं उनके पत्ते थोड़े परपल कलर के निकलते हैं जो थोड़ा वाइट वाइट सी होती है शकरकन तो वो थोड़ा फशायद लाइट ग्रीन कलर के निकलते हैं और ये नॉर्मल सी है, थोड़ी सी परपल है, तो देखते हैं, इसके पत्ते कैसे निकलते हैं, तो अब मैंने ले लिए हैं ये दो काच के गलास, और ये काच के इसलिए लिए हैं, कि ताकि इसकी रूट्स जो हमें दिखती रहें, और जब इन डिरेक्शन लाइट पड़ेगी, तो रूट्स इसमें से हमें विजिबल होती रहेंगी, कितना उगा है, कितना नहीं, तो देखी इसमें भर लिया है मैंने पानी, और इसको ये मोटा हिस्सा मैं नीचे टिप कर रही हूँ, थोड़ा सा तिर्चा करके रख रही हूँ, ताकि जो है स्पेस उसे ज्यादा मिले रूट्स निकलने में आसानी हो, बिल्कुल नीचे ऐसे दबा देंगे, तो वो दब जाएगा, और इसको मैं इस तरह से उगा रही हूँ, दो ये मैंने टुट्पिक इसमें डाल के, इसको थोड़ा सा उठाया है मैंने, ताकि रूट्स निकलने में आसानी हूँ, तो दो त तरह से इसको ग्रो करके देख रही हूँ, किसमें जल्दी से रूटिंग और शूटिंग स्टार्ट होती है, तो देखे, इसको मैं थोड़ा इस तरह से तिर्चा करके लगा रही हूँ, और इसको मिट्टी में लगा दिया है, और मिट्टी से इसको कवर कर दूँगी, अब इसमें डाल दिया है पानी और अब मैंने यह तीनों को ही लगा दिया है तो इसके बाद जो है मैं आपको दिखाऊंगी 20 दिन बाद का रिजल्ट वैसे तो 15 दिन में ही इसकी रूट स्टार्ट हो सकती है तो दोस्तों देखे यह 20 दिन बाद का रिजल्ट है और कितनी अच्छ इसकी ग्रोथ हो गई है, बहुत सारी इसकी जो है ब्रांचेस निकल गई है और पत्तो का कलर भी बहुत अच्छा आया है और शेप भी बहुत ही बढ़िया आई है इसकी तो देखें, रूट कितनी अच्छे से इसकी ड्वलप हो चुकी है तो 20 किया, इसको मतलब 10 दिन बाद ही इसकी रूट्स ड्वलप हो गई थी लेकिन मैंने वीडियो नहीं बनाया था ये रखी रखी और भी ज्यादा देखें कितनी घनी इसकी रूट्स हो गई है तो ये बहुत अच्छे से अब रेडी हो चुका है इसको हम as it is भी लगा सकते हैं और इसकी जो ये slips हैं इनको भी cut करकर की हम लगा सकते हैं उनमें भी roots start हो गई लेकिन जो ये मिट्टी में दबाया था ना इसमें अभी तक कोई shooting start नी हुई है roots हलकी हलकी बननी start हो गई है लेकिन कोई भी इसमें लीफ आहां में दिखाई नहीं दे रही है इसका मतलब है इसकी ग्रोथ पानी में जल्दी स्टार्ट हो जा दी है बजाय के मिट्टी के जब हम इनको पानी में लगा रहे हैं तो इनके पानी का जो है लेवल मेंटेन रहना चाहिए अगर आदा ग्लास भरा है हमने तो हमेशा आदा ग्लास भरा रहना चाहिए और उसे हर हफते चेंज करते रहना चाहिए तो देखे अब ये इस स्टेज पर आ गई है कि हम इसको सीधा मिट्टी में लगा सकते हैं या तो इसकी स्लिप्स काटके लगा ले या ऐसे ही लगा सकते हैं तो मिट्टी मैं हमेशा ये लेती हूँ जब भी कोई नया प्लांट लगाती हूँ तो सॉयल, कोकुपीट, सेंड और कंपोस्ट को बराबर भाग में मैं लेती हूँ और उस मिट्टी में मैं लगा लेती हूँ और जो भी फर्टिलाइजर वगरा चाहिए होता है वो मैं बाद में अड़ करती हूँ तो देखे अब इसकी या तो स्लिप्स काटके लगा ले या फिर अगर इसको सेम ऐसे ही लगाना है तो आपको बड़े कंटेनर में इसको ग्रो करना पड़ेगा ताकि नीचे छोटे छोटे शकरकंदी बन सके लेकिन हम तो टेरिस गार्डनिंग करते हैं तो हम आई पास इत्ता स्पेस नहीं होता है कि हम बड़े से पॉट में लगाए तो पिछले बार मैंने बड़े से पॉट में लगाया था एक ग्रो बैग में लगाया था तो मुझे थोड़े से शकरकंदी मैंने हावेस्ट किये थे तो अब की बार मैं इसके सिर्फ स्लिप्स काट के लगा रही हूँ देखे इसमें रूट नहीं है फिर भी इसकी रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि इसकी रूट्स जो है हर नोड एरिया से स्टार्ट हो जाती है और किसी-किसी में ये रूट्स है तो ये और भी जल्दी ग्रो हो जाएगी तो देखे इस तरह से आप पुरी हैंगिंग बास्कित को भर सकते हैं और बहुत ही वो बुशी हो जाएगी अब सिर्फ ये बचा है तो इसको भी आप लगा सकते हैं किसी कंटेनर में तो फिर से इसकी जो है शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी और नीचे इसके शकरकन बनते रहेंगे तो ये मैं अपनी hanging basket ready कर रहे हूँ देखें इसमें कितने अच्छी roots है तो एक ही basket में मैं कई सारी branches लगा रही हूँ ताकि basket जो है थोड़ा bushy look दे अब जो मैंने ये शकरकन बनते हैं तो इसके पत्ते थोड़ा अलग design के हैं और shape भी अलग है इनकी लेकिन अब जो लगाए हैं वो एकदम different है तो अब मैं इसमें जो है epsom salt और थोड़ा fungicide मिला हुआ पानी इसमें देदूँगी ताकि ये shock में न जाए क्योंकि अभी-भी मैंने इसकी cutting काट कर लगाई है तो उससे जो है epsom salt से ये grow करने में इसको मदद होगी तो अब देखे ये हो गई है मेरी hanging bass की tready और बहुत ही खुपसरत लग रही है तो इसको हम hang कर देंगे तो अब इसकी थोड़ा care की भी बात कर लेते हैं तो खाद इसे ज्यादा नहीं चाहिए मैं तो हमेशा ही अपने money plant पर भी उपले का liquid fertilizer देती हूँ same इसको भी दें ताकि जो इसका foliage है वो green और बहुत ही बढ़िया रहे है एक बात इसमें coleus से मिलती जुलती है कि इसकी जो है हमें हर 5-6 महीने में cutting लगाते रहना चाहिए वरना इसकी लंबी-लंबी सी branches हो जाती है जो देखने में खुब सुरत नहीं लगती है पीछे के पत्ते जड़ते चले जाएंगे और लंबी-लंबी सी इसकी टहनिया बस आगे बढ़ती रहेंगी देखे इस basket में भी मैंने थोड़े दिन पहले लगाई थी स्वीट पटेटो और इसमें अजवायन और मनी प्लांट भी लगा है तो देखे लग रहा है ना खुब सुरत तो सर्दियां आते ही इसके भी मनी प्लांट की तरह पते जड़ जादे हैं लेकिन ये एक permanent प्लांट है जैसे ही February मार चाता है तो इसमें जबरदस ग्रोथ देखने को मिलती है और बारिश के दिनों में तो इसकी जो है ब्यूटी देखते ही बनती है तो अगर आपको भी कोई स्वीट पटेटो वाइन नहीं मिल रही है तो आप इस तरह से शकरकंद से अपने घर में ही स्वीट पटेटो वाइन उगा सकते हैं तो देखें ये हो गई है ये लंबी-लंबी ब्रांचेज ये मेरे first floor से नीचे तक आ रही है तो अगर हम इसकी trimming नहीं करते हैं तो इस तरह से लंबी-लंबी इसकी branches हो जाती है तो अभी तो हमने शकरकंद की slips काट-काट के हमने अपनी hanging basket ready की है लेकिन अगर आपके पास पहले से plant है ये ornamental plant है या कोई भी इस तरह के foliage plant है आपके पास शकरकंद वाला तो उसकी cutting लगाना भी बहुत यासान है इस तरह से इसके हर node area से इसको root start हो जाती है तो आपने cutting कुछ भी काटनी नहीं है simply इसको इसकी branch को मिट्टी में इस तरह से दबा देना है और थोड़े ही दिन बाद growth भी start हो जाएगी, root भी बन जाएगी तो आपने थोड़ा सा पीछे से cut करके इसको नए जो है गंबले में लगा देना है तो देखे इस तरह से मैंने इसके कई गंबले बना लिये हैं एक दो ही plant में लेके आई थी और कुछ मैंने अभी ये शकरकंद से भी उगाए हैं तो इसकी जो है इस तरह से इसकी इसलिए जो है पीछे से इसके कुछ पत्ते डल से हो जाते हैं तो इसलिए कोलियस की तरह हमें इसकी cutting लगाते रहना पड़ता है और अब ये मेरे पास एक शकरकंद और बच गई है तो इसका मैं क्या करूँगी कि एक गंबले में इसे भी लगाई देते हैं वैसे अगर बड़े से गंबले में लगाएंगे तो नीचे जो है शकरकंद भी हमें हावेस्ट करने को मिलेंगी थोड़े दिन बाद लेकिन मेरे पास इतना स्पेस नहीं है तो बैस मैं इस गंबले में ही इसको इसी तरह से लगा रही हूँ ताकि कम से कम जो है इसके पत्तों की ग्रीन री ही हमें मिले और अच्छी में लगे देखने में ये गंबला भी थोड़े दिन में भर जाएगा और हरा भरा रहेगा और थोड़ा अगर बड़ा पॉट होता तो हमें नीचे शकरकन भी बनने को मिलते और हम उनको हारवेस्ट भी कर पाते तो इस तरह से बहुत ही इजी है ये स्वीट पेटेटों वाइन लगाना तो देखे अब इसके हालाद देखते हैं इसकी position देखते हैं जो मैंने मिट्टी में ग्रोग की थी देखे अब इसमें sprouting स्टार्ट हुई है पूरे 25 दिन के बाद रूट्स तो बन गई हैं अच्छी लेकिन स्प्राउटिंग अभी स्टार्ट हुई है यानि कि पानी में आप ज्यादा अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं मिट्टी से पैस्ट इस पे मिलिबग लग जाते हैं तो उसका ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं और देखे ये नियॉन और परपल कलर एक ही साथ में लगा हुआ कितना खुबसूरत लग रहा है एक ये कलर भी आता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है इसको भी आप ले सकते हैं ये मैंने पिछले साल ग्रो किया था तो इसके पत्तों का साइज और कलर अलग है और जो मैंने आज ग्रो किया है उनके पत्तों का साइज और कलर डिफरेंट है तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें मेरे चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब भी प्लीज इसे ज़रूर करें मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हैपी गार्डनिंग एंड कीप गार्डनिंग आपको